साथियो नमस्कार, क्या आप इन दिनों एजुकेशन पोर्टल, सिख्षा पोर्टल या दिख्षा पोर्टल या एम सिख्षा मित्र में लॉग इन से परिसान हैं, लॉग इन नहीं कर पा रहे हैं, इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं नेट वर्क की समस्या, ब्रावजर अपडेट नहोने की समस्या, आदी कई कारणों के साथ साथ सबसे महत्रपूर कारण हो सकता है कि आपका education portal में mobile number सही दर्ज ना हो तो आप सबसे अच्छा तरीका है इस समय जो option खुला हुआ है वो अपने password की recovery कर लिजे उस password की recovery का pin अर्था OTP 6 अंकों का आपके registered mobile number पर आवेगा अब सबसे बड़ी समस्य आ रही है कि मेरा registered mobile number education portal या सिख्षा portal या M सिख्षा मित्री या दिख्षा portal में कौन सा है जब आपका mobile number पता होगा तब ही तो आप उस पर आस्वस्त होंगे कि हम OTP इसमें देखे तो बड़े आसानी से आप mobile number अपना पता कर सकते हैं ये जानकारी अभी हम आज के वीडियो में share करेंगे और अगर mobile number आपका गलत दिख रहा है तो आप बड़े आसानी से district login से या BRC login से या district programmer के थ्रू अपना mobile number अपडेट कर सकते हैं और बड़े ही आसानी से आप अपना password recover कर सकते हैं अब सबसे बहुत important बात है कि आपका mobile number कौन सा registered है ये registered नहीं है ये कैसे जाने तो उसके बहुत सारे तरीके हैं M सिक्षा मित्र में पर एक बहुत simple सा तरीका मैं आपके साथ में share कर रहा हूँ उसके थ्रू आप अपने किसी भी साथी की मदद से जिसका उसके mobile में M सिक्षा मित्र login हो रहा है उसके login से आप अपना registered mobile number भी पता कर सकते हैं तो आएए इस पूरी प्रत्रिया को बहुत ही संचिक्त में आसानी से समझते हैं इसके लिए आपको आपके mobile में install M सिक्षा मित्र एप को open करना होगा M सिक्षा मित्र open करने के पस्चात नीचे आप देखेंगे ये arrow का निशान बना हुआ है इस पर आप click कीजिए इसके पस्चात ये जो आइकन बने हैं किसी भी आइकन पर click कीजिए माल लेजे पहले आइकन पर आपने click किया विद्यार थी तो ये आपके सामने होगा ये स्क्रीन में आप अगर देख पा रहे होंगे तो ध्यान से देखिए नीचे आपको एक नया एक स्ट्रिप मिल रही है इसमें बहुत सारे आपको आपसन दिख रहे हैं यहाँ पर आपको सीधा dashboard पर जाना है और अपने mobile के स्क्रीन को स्क्रॉल करना है सबसे नीचे सबसे अंतिम आइकन जो लिखा हुआ है संपर्क सूत्र इस पर आपको click कर देना है प्लिक करने के पस्चाथ आपका जो स्क्रीन है mobile पर यह दिखाई देगा आप इसकी पस्चाथ आप जिस विद्याले में पदर्स्थ हैं उस विद्याले का dice code इंटर करेंगे dice code इंटर करने के पस्चाथ देखें बटन पर प्लिक कीजिए अब बहुत ही important window है यह सामने में द्रो जिस dice code को आपने इंटर किया उस dice code में जितने अध्यापक पदर्स्थ हैं सभी का नाम और उनका imply code और mobile number registered mobile number आप देख पा रहे होंगे सभी का इसमें दिख रहा है आपको बस अब आपका कौन सा mobile number registered है बड़ी आसानी से आपको यहाँ से पता चल जावेगा यह आप अपने विद्याले में पदर्स्थ किसी भी सिक्षक जिसके mobile में m.sikshamit run कर रहा हो सिर्फ उसके mobile से पूरे विद्याले के सिक्षकों का कौन सा mobile number registered है वो आसानी से पता कर सकते हैं और अगर mobile number गलत है तो आप district login से या BRC या district programmer से अपना mobile number registered कर आ लिजिए बहुत ही आसानी से आप अपना password बना सकते हैं तो मित्रो यह थी जानकारी जो बहुत ही प्रासांगी थी बहुत ही जादा query आ रही थी कि हम M.Sikshamit में login नहीं कर पा रहे उसका मूल कारण यह था कि आपका mobile number registered mobile number आपको पता नहीं है या आप उसमें OTP नहीं प्राप्त कर पा रहे तो मित्रो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही मातपूर जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्वाज जय हिंद जय वारत